है अधे हैं मेरी प्यारी दोस्तों कैसे हैं आप लो आश्रकरतियूं के आप सब बहुत अच्छी होंगे में भी ठीक हूं आप सबी कल चागत करती हूं रादी रादी हरी कृष्णा तो दोस्तों सुबा कर टाइम है और यहां पर मेरे घर के सारी काम हो चुते इसके बादी मै पूजा करने के लिए तो हमारे दिखिए लड्डू गोपाल उठा दिया मैंने उनको और अपने लड्डू गोपाल को मैं करीबन आठ साड़े आठ बजे के बादी उठाती हूं तो दोस्तों मैं अपने लड्डू गोपाल की सेवा कैसे करती हूं विंटर स्रीजन में तो यहां पर मैंने अपनी लड्डू गोपाल को अबेब उठाया है और करीबन मैंने आठ साब आठ वजी के बादी उठाती हूं और उठाने के बाद फिर उनको इश्णार करवाती हो भी ज़ग गरम पानी से तो यह भी बच्चे हैं इतनी जल्दी नहीं उठाती हूं यह ठाक पुर्जी हैं तो इने सबसे पहले मैं नाकर क्याती हूं कि रेने की ज़ग सेवा करती हूं और जैसी भी मेरे हमसे सेवा लेना चाहते बैसे यह सेवा लेते हैं हमसे तुम-टमली कैसे हैं आप सभी लोग आशा करती हूं कि आप सब बहुत अच्छ होंगे मैं भी फिर से स्वागत है मेरे नियू ब्लॉग में तो दोस्तों अभी सुबह का टाइम है और पुजा पाठ हो चुकी है घर का सारा काम करके तो चली-चली किचन में और देखती हूं अभी क्या बने रही गा ब्लॉग में और ब्लॉग को एंट तक जरू देखना तो विंटर बना लेते हैं तो देखिए दोस्तों मैं जो है सुबह अपने गोपादी की फुजा पाठ करके और आ गई हूं किचन में और यहां आने के बाद मैंने सब्सेश चली बना लेते हूं खाना पीना तो मैं खाने में बना रही है अभी देखिए मैंने जोग साम को थोड़े से बच गएते उपले हूए तो मैंने रख दिये देखिए मनका सुबह कुछ बना देंगे तो अभी सब्सेश वचा कि यह अलू भी खराब जाएंगे तो इनको इंगे बना लेते हूं तो थोड़ी सी रखी ती चाज तो मैंने सुजचरी बना देते हूं चाज की सब्सेश ब दूंगे जब यह मतलब खुलने लगेंगे तब और उसके बाद में तब तब फिर में बना लेती हूं यह पाचाय बगरा तो सुबह का टाइम है और ठंड का भी देन है तो थोड़ी वह चाय बाई पील लेते तो थोड़ी सी मतलब दिन सरीर में थोड़ी गर्माट आ जात तो सुबह सुबह तो चया बगराने पी तूप बानी पीलेती हूं गरम करके और चाय भाय तो फिर बाद में पीती हूं जब गर की मतलब पुझा पाड़ हो जाती हूं गरका सारा काम पाam तो यहाँ पर बना रहे हुआ जाय।। Fahrenheit प्र पर अब नेकिन पर हुआ है मैं सबढ़ करती हुआ। थैसे हो चाहां सबसे पहले जाए्ए ऐसका यहां। चाहां सबसे पहले बहां है, यृः covered, बश्ची बिदा पहले हैं हैं। मुझे इन मगों में चाय चाहिए तो इन में चाय दे रही हूं और एक मग जितनी तो चाय भी बनी है लेकिन बच्चे नहीं मादे फिर भी मैंने इसमें थोड़ी थोड़ी चाय करके दी जितनी चोटे कप में बनती उतनी तो इन सब को भी चाय दे दी और मैं भी जाय पील ल तो हम सबने नाश्ता किया उसके आद में बच्चों को स्कूल भीजिया मिदलब खाना भी बना लिया था रोटी बनाने को भी बना के लेंच बगरा बना दी बच्छे स्कूल चलेगे इसके आदि में अगर के अपने काम में लग दी हूँ तो यहाँ पर मैं सबसे पहले कर दी निर्चि तो यह कली मैंने मिर्चि मिंगाई भी द भी अबी प्रेकड वानी मागानी कुछ दिन से तो मैंने सदा इब्धी में भरके दिती हुँ और फिर घर काम आम है वो कर लेती हुँ तो इसे चवेल हैं में निमीर्ची करके रख दी और अभी परिज को साफ कर देती हुँ फिरीज में पता नहीं हमारे जो फिरीज में थोड़ी सी जो मच्छर जैसे होते हुग अंदर भूर जाते हैं तो पता नहीं इतना जंदा लगता है मर जाते इसमें तो फिर इना इसको जल्दी से साप करना पड़ता तो मैं न जो चार दिन में इसको साप करना पड़ता तो मैं सोची अभी में पोछा लागाने से पहले में ये साप कर दीती हूं और जो भी इसमें थोड़ा वाद पानी भी आ जाता है कि मैं स भाज थोड़ी से बताने, सुबह के यह भी धुदह के रख दीती। मुझे तो फुरसत नहीं मिलती करीबन 12 बुढ़ पूरा काम कर tomato कर लेखी तब तक मुझे बिल्खूलश casa अच्छा नहीं है अच्छा नहीं लगता है मुझे लगता है मिरा काम के लिए यह वह है करें तो मैं यह सोचती रहती तो मुझे लगता है मी घर का से पूरा काम कल और पिर जाके मैं आराम मिलता है मुझे तो मैंने बर्तन बगेरा दो थिक और यहां पर में फगर दो दो जाड़ो जाडु लगाके फिर मैं इसी में लगा दूम ayamana और उस कमरी तो दिखी पहले में जालू निकाली रहे किन जालू नहीं निकाली कि इतने दिन से घर बन पड़ा था तो ऐसा आज मुझे लग रहा इतना मुझे गंदा लागा कि बहुत चाला तो मैंने सुच चले पहले मैं घर की साप सपाई करती हूं मुझे कि अज़री दो ने कघितना बार में अब तो आपकेंद दो करना दिखते हैं अभी गंदा हो गया मैं काम चल रहा है तो और जिया लेख घ्र हो रहा हूं और मेरा मरे तो मुझे के भी दो देती हूं तो आ गई हो मैं बाहर दोने के लिए और दोने का मुझे कोई फायदा नहीं हुआ क्योंकि थोड़ी सी देर में फिर भी जए इधर काम हुआ मिट्टी डाली उदर चे तो फिर जैसा था वैसा उससे जादा हो गया पहले तो इतना गंदा नहीं था लेकिन म फिर मैंने थोड़ी देर में जबी सूप गया फिर से मैंने दुबारा जया जाड़ू निकाली तो जाड़ू निकाली वाद थोड़ा बहुत ऐसा ही रहा लेकिन उतना साप नहीं हुआ गीला था गीले में और जए दूल चिपक गी इसमें फिर तो बिल्कुल साप नहीं तो चलती हूं थोड़े बहुत कपड़े हैं वह भी धूद आके रख देती हूं और आक यूं महीं है पर थोड़े से कपड़े तो मैंने डाल दिये यहां पर और अभी मेरे अमोसम बहुत अच्छा है भी ठंड वैसी नहीं है जैसे होनी चाहिए मतलब कि कोहरा वाली ठंड अच्छा लगता है फिर काम करने का मन भी करता है हाथ पर इतने ठंड हो जाता है पर मन नहीं करता है काम करने का और ना कमरे में जानने का इतनी ज्यादा ठंड लगती है अंदर तो मन करता है बाहरी बैठे रहो तो देखे बाबु को छोड़के यह आ गए ते फिर मैंने जो दूद लाए रख देती हैं अपा दूद गरम होने के लिए और अभी मैंने खा पर आपशली जाता तो मैंने सुची चलिए खाना भी खालूंगे और यह आपा दूद गरम हो जागा तो मैंने साथ में रख देख दिया दूद गरम होने के लिए और यह पल मैं लगा लीती हूँ बैसली बगरा तो बहुत चादा है फट रहे बैसली लागा के फिर खा ले तो बैसले मेगरा लगा ली और यहां पर मैं थोड़ी सी जो मेरे साहन की सब्जी रखी है तो मैं सची इसको गरम कर लीती हूं तभी पर अच्छे से इसको तल लीती दुबारा और बिना तेल डाल के इसी तल लिया और अच्छे से इसको तल के फिर में जाए खाना खालंगे क्याणा है तो दोस्तो आज का ब्लॉब्लोग मेरा कैसा लागा आप सभी यंदि कर नो मेरे प्ल nuevos खाता करेंगे एक नए ब्लोग में तब तक अपना और अपनों का खयाल रखना दोस्तों रादे रादे हरी कृष्णा